तो गाइस आज मैं बना रही हूं कुछ स्पेसल तो यह मैंने पकोडी के लिए बैटर तयार कर लिया है अब मैं तलने लग गी हूं पकोडियां तो बने रहेगा मेरे व्लॉग में देखेगा मैं क्या बनाती हूं आज तो गाइस फाइनली पकोडी बनके हो गए है तयार अब जिस बर्तन में मैंने पकोडी के लिए बैटर तयार किया था उसी बर्तन में मैं डालेंगी मठ्था इसमें थोड़ा सा बेसन और बच्चा है इसमें डालेंगी मैं तो गाइस अब मैंने इसमें मिला लिया है घर का प् तो गैस मैंने इस मसादेशन में ला रख है ज्यादा ग्राड़ा भी नी में नाले है अब मैं इसमें एड़ करूंगी मसाले अब मैंने डाल देशी हल्दी और लाल मेच दनिया अब कि पपोरी में भी नमक दाला हुआ है तो गैस मैंने सारे मिठाले समय है अब इह ने कुछकनी में नहीं हाँ और गढ़ एक अधायम के लिए तो मैं नाएP pensar yahore तो मैंने यहां पे काट लेया है अधा प्याज और एक हरी मिर्च तो गाइस फाइनली ओएल गरम हो चुका है अब इसमेरा लोगी तो चीरा अब इसमें एटकर दोरी कटा हुआ प्याज और हरी मिर्च हम देंगी तो मैं उसमेरे क्यां अब इन्गान एक प्याज को अनुवाज हो गया है अब दांग में इसमें एक करना के तो चाहसे अब आख ने जिए तो गाइस में तो पानी और एट कर दीए उसमें कि यह पक्तने में पहुत जाड़ा हो जाएगा तो जैने इतना पानी और एट कर लिया है अब आख ना ने दुबाला नगी तो गाइस फाइनली यह बन चुपा है अब इसमें डालूँगी और थोड़ा सा और पकॉरी उसके बाद पकॉरी मिक्स कर दिया है फाल कस और पकले दूंगी में इसको इसके बाद बनके बिल्की प्रेड़ी हो जाएगा थोड़ा से पकॉरी में ने चाहे के सब खानी के लिए बचा दिया है तो गाइस फाइलली हमारा खाना हो गया है यह है पकोडी की जूरी किसको पसंद है कमेंट बॉक्स में जूरी बताईएगा